नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनूत त्रिपाथी बीपी नियूर्ट पर उत्तरप्रदेश की एक और बड़ी ख़बर लेकर हाजिर हूँ हम बात कर रहे हैं बारबंकी के लोधेश्वर महादेव मंदिर की प्राचीन महादेव मंदिर है दिव्य है भब्य भी है लेकिन जिर्णो धार के लिए लंबे समय से तरस्ता था उत्तरप्रदेश के सियं योगी आदेतनात ने कुछ दिनों पहले बड़ा फैसला लिया था कि लोधेश्वर महादेव मंदिर को कासी विश्वनात की तर्ज पर सजाया समारा जाएगा और जिर्णो धार होगा अब लोधेश्वर महादेव मंदिर में काम सुरू हो चुका है सबसे पहले लोधेश्वर महादेव का जो पूरा पूरी इमानत है उसको सजाया जाएगा उ स्क्रीन पर जिन तस्वीरों को आप देख रहे हैं ये तस्वीरे हैं उत्रप्रदेश की राजधानी लखनौ के बगल में श्रिद बाराबन की के लोधेश्वर महादेव मंदिर की भगवान महादेव का लोधेश्वर मंदिर प्राचिंतम है और पुले देश में विख्यात ह सावन माह में लाखों कावणिये यहां जलाविसेख करने आते हैं हजारों भक्त देजभर से भगवान सीव से अपनी मननत मांगने के लिए आते हैं अपनी मननत पूरे करने का आसेवाद लेने के लिए आते हैं भारी भीड़ी यहां होती है लेकिन ये एतिहासिक मंदिर पिछले कई दस्कों से उपेच्छा का सिकार है यहाँ पर जिनोधार और विकास की राह सिर्फ मंदिर ही नहीं बलकि आसपास के भट और स्थानिय लोग भी देख रहते शुक्र है उत्प्रदेश के मुख्यमंत्री योग आदेतनाथ का जिनोंने बारवंकी के महादेवा गाओं में स्थित लोधिस्वर महादेव मंदिर और स्थानिय लोगों की सुझली और अब महादेव मंदिर के जिनोधार का कारे शुरू हो चुका है बावा कासी विच्वनाथ मंदिर में बने भव्व कारिडोर की तरज पर लोधिस्वर महादेव मंदिर में भव्व कारीडोर बनाया जाने की कारवाई शुरू कर दी गयी है मुख्यमंत्री के निर्देश पर बारावंती डियम सत्येंद्र कुमार ने जमीनों के अधिग्रहन की कारवाई शुरू की 158 मकानों की जमीन अधिग्रहत की जानी है डियम के अनसार अब तक 106 मकानों की जमीन अधिग्रहत की जाज़ चुकी है और अब वहाँ पर बुल्डोजर पहुच चुका है जिन मकानों का जिन जमीनों का अधिग्रहत हो चुका है उनको समतर किये जाने की कारवाई शुरू कर दी गई है जिससे की काम शुरू हो सके बागी के जो मकान और जमीन भी अदिग्रत की जानी है उसकी भी जल्दी कारवाई पूरी की जाएगी पत्रकार केके जुकला ने बताया कि यहाँ पर सिर्फ उत्रपदेशी नहीं बल्कि पूरदेश से सावन माह में लोग अपनी मननत मालने के लिए आते हैं के दरबार में और जलावी से करते हैं और अपनी मननत मांगते हैं यहाँ पर लंबे समय से विकास कारों की प्रतिच्छा थी अब मुख्यमंत्री के फैसले के बाद यहाँ पर कारे सुरू हो चुका है और भव्य कारीडोर बनने जा रहा है जिससे लोगों में खुसी है देख कि जो निवासी हैं जो यह मकान बने हुए हैं इनकी रजिष्ट्री का कारिशा लाहा है रजिष्ट्री कराने के बाद इनके खाते में पैसे भेजे जा रहा है जैसे ही सभी रजिष्ट्री हो जाएंगे करीब 108 रजिष्ट्री हो चुकी है रजिष्ट्री होने के बाद सार देखिए उत्तर भारत का प्रसिद्ध मंदिर है जो लोधेश्वर्म नाम के से विख्यात है और ये स्व्यम्भू सूलिंग है एक लोधे राम थे जो अपनी खेत जुताई कर रहे थे जुताई करते समय फौड़ा उन्हें चलाया तो धर्ती से धर्ती में जो है शूलिंग के पर उनका फौड़ा पड़ा तो वहां से रग्त निकलने लगा तो और खुदाई करने लगे पानी लगा रहे थे पानी उसी में सब समया जा रहा था जैसे ही वह खुदाई कि ये देखे कि स्यूलिंग निकली उसमें फिर उन्होंने उसको एक छोटी सी धोप्रिक टाइप बना के वहां रहने लगे और यहां की जो राजा सहाब थे राजा जो रतनाकर सिंथे उनके पिताजी थे उन्होंनों इसका शुरूप दिया और धीरे धीरे बहुत बड़ा मंदिर के रूप में विख्यात हो गया और देश और प्रदेश से लाखों लोग आते हैं शावन म पनावती पूरी होती है दूरे रिपोर्ट बीती नीज़ भारत